Bihar board class 9th का फाइनल एग्जाम 26 फरवरी से शुरू होने जा रहा है और आपके पहले दिन 26 फरवरी के दिन आपका पहले सीटिंग में साइंस का पेपर होगा। तो ऐसे में आप लोग का काफ़ी दिनों से डिमांड आ रहा था कि साइंस के लिए मॉडल पेपर अपलोड किया जाए, कि बिहार बोर्ड जो है कोई ऑफिशियल मॉडल पेपर जारी नहीं किया है। बट बिहार बोर्ड के प्रत्येक परीक्षा की एक खासियत होता है कि बिहार बोर्ड जो है जो previous year question paper अर्थात कि पिछले साल जो Class 9th का एग्जाम हुआ था उसके पिछले साल जो Class 9th का एग्जाम हुआ था उससे बहुत ज़्यादा प्रश्न रिपीट करता है। लेकिन बिहार बोर्ड का previous year question paper खोजना बड़ा ही मुश्किल काम है। लेकिन आपके लिए बहुत ही कोशिश करने के बाद बिहार बोर्ड के Class 9th के साइंस का मैं previous year question paper लेकर आया हूं। आपके दिमाग में एक आइडिया भी हो जाए कि Class 9th के एग्जाम में फाइनल एग्जाम में ऐसा ही प्रश्न पत्र बिहार बोर्ड की तरफ से पूछा जाता है। और सबसे जरूरी बात कि यहाँ से तमाम प्रश्न आपको 26 फरवरी के दिन प्रथम सीटिंग विज्ञान के पेपर में देखने को मिल जाएंगे। और previous year question paper से अच्छा मॉडल पेपर तो कोई हो ही नहीं सकता है। एक एक प्रश्न को याद करते चलिएगा। देखिए आपका जो एग्जाम होगा तो आपको कुछ इस तरह प्रश्न पत्र मिलेगा। फाइनल एग्जामिनेशन 2021 Class 9th science प्रश्न पत्र को हल करने के लिए आपको 2 घंटा 30 मिनट का समय दिया जाएगा। 80 नंबर का आपका साइंस का पेपर होता है, जिसमें से 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है और 40 सब्जेक्टिव। और 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को हल करने के लिए 40 अंक के टोटल प्रश्न है। इसके लिए आपको Bihar board O M R sheet प्रदान करेगा, तो उसके ओ एम आर सीट पे आपको इसका आंसर भरना होगा। इस प्रश्न पत्र में टिक किया गया है उसे सही न माने, क्योंकि जिस स्टूडेंट का है उसने अपने हिसाब से टिक किया है, जो उत्तर बताया जाएगा वही सही होगा। प्रश्न आपसे कह रहा है कि तरंग वेग बराबर होता है, आपको बतलाना है कि wave velocity is equal to तरंग वेग अर्थात कि वेव वेलोसिटी निकालने के लिए हम तरंग दैर्ध्य में आवृत्ति से गुना कर देते हैं। प्रश्न का राइट आंसर देखिए ऑप्शन ए पे दिया गया है, यही सही आंसर हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि वायु में ध्वनि की चाल 22 डिग्री सेल्सियस पर होती है। ध्यान से समझिएगा, 25 डिग्री सेल्सियस में नहीं, आपसे पूछा है the speed of sound in air is at 22 degree Celsius अर्थात कि 22 डिग्री सेल्सियस पे ध्वनि की चाल आपको बतलाना है। तो याद कर लीजिए 22 डिग्री सेल्सियस पे ध्वनि का चाल होता है 344 मीटर सेकेंड इनवर्स, तो यही राइट आंसर हो जाएगा 344 मीटर प्रति सेकेंड। तीसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि एकांक समय में दोलन की कुल संख्या को क्या कहते हैं। तो एकांक समय में दोलन की कुल संख्या को आवृत्ति कहते हैं, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। चौथा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है। त्वरण का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ही राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पांचवें नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहे हैं कि निम्नांकित में कौन सा सूत्र सही नहीं है। आपको बतलाना है कि इसमें से जो है कौन सा सूत्र जो आप यहाँ पे देख रहे हैं चारों, इसमें से कौन सही नहीं है। तो देखिए ए बराबर भी माइनस यू बटा टी, ये भी सही है, एस बराबर भी इंटू टी, ये भी सही है, डब्ल्यू बराबर एम जी होता है, ये भी सही है, लेकिन यहाँ पे ए सही नहीं है, अर्थात एम बराबर एफ ए नहीं होता, एफ बराबर एम ए होता है, इसलिए यही सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर आपको कर देना है ऑप्शन ए, यही सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूछा था कौन सूत्र सही नहीं है। छठे नंबर प्रश्न की बात करें तो पूछा गया आपसे कि निम्नलिखित में कौन दाब का मात्रक नहीं है।
तो दाब का मात्रक जूल नहीं है, क्योंकि जूल जो है ऊर्जा का मात्रक होता है, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सात नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि संवेग का मात्रक क्या होता है? The unit of momentum is. संवेग का मात्रक जो होता है केजी मीटर सेकेंड इनवर्स होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक क्या है? What is the expression of potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी अर्थात कि स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक होता है एम जी एस, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पे आपसे गतिज ऊर्जा का पूछा जाए तो वन बटा टू एम वी स्क्वायर होगा, तो राइट आंसर याद रखिएगा एम जी एच होगा। नौ नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है साठ किलोमीटर प्रति घंटा बराबर कितना मीटर प्रति सेकंड होगा? तो किलोमीटर प्रति घंटा से हम मीटर प्रति सेकंड में जाने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना कर देंगे, तो इसमें साठ में पाँच बटा अठारह से गुना कीजिएगा तो मिलेगा आपको सोलह दशमलव छः मीटर प्रति सेकंड, अर्थात कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अदिश राशि है? तो ऊर्जा भी अदिश राशि है, पावर भी अदिश राशि है, कार्य भी अदिश राशि है, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। ग्यारह नंबर प्रश्न की बात करें तो पूछा जा रहा है कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है? What is called the capability of doing work. The capability of doing work is called energy, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। बारह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि सोना का घनत्व क्या है और डेंसिटी ऑफ गोल्ड इज. तो सोना का घनत्व आप पढ़े होंगे उन्नीस हजार तीन सौ केजी प्रति मीटर क्यूब होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तेरह नंबर प्रश्न की बात करें तो पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन जी का मान है? Which is the following is the value of G. तो यहाँ पे जी का वैल्यू पूछा गया है, तो ए जी देखिए बड़ा जी है, तो बड़ा जी और छोटा जी में ही अंतर होता है कि आपका बड़ा जी का मतलब होता है गुरुत्वाकर्षण नियतांक और छोटा जी का मतलब होता है गुरुत्वीय त्वरण। तो गुरुत्वीय त्वरण होता है नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, लेकिन बड़ा जी अर्थात कि गुरुत्वाकर्षण नियतांक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छः दशमलव सात गुने दस के पावर माइनस ग्यारह newton metre square K G inverse two. चौदह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि नाइट्रोजन की परमाणुकता कितना है? The atomicity of nitrogen is N two, तो इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कितना होता है दो होता है, यही याद रखिएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि सोडियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? The chemical formula of sodium nitrate. Sodium nitrate का केमिकल फार्मूला नाइट्रेट है, तो एन ए एन ओ थ्री हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। सोलह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि सोडियम का लैटिन नाम क्या है? The Latin name of sodium is. Sodium का संकेत एन ए होता है, लैटिन नाम से ही संकेत लिया जाता है, तो लैटिन नाम इसका क्या हो जाएगा नाइट्रियम, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। प्रश्न महत्वपूर्ण याद करते जाए क्योंकि previous year question paper बड़ा ढूंढने के बाद आपके लिए मिला है, तो इसलिए इसका वीडियो अपलोड किया जा रहा है, क्योंकि ये ओरिजिनल question paper है Bihar बोर्ड का, तो आपको इससे ये पता चल जाएगा कि किस लेवल के प्रश्न आएंगे और साथ ही साथ यहाँ से तमाम प्रश्न आपको परीक्षा के दिन देखने को मिल जाएंगे। अठारह नंबर प्रश्न देखिए आपसे पूछा गया कि निम्न में से कौन बहुपरमाणुक आयन है, अर्थात कि which of the following is a polyatomic ion. तो पॉलीएटॉमिक आयन इसमें देखिए सी नंबर दिखाई दे रहा है, यही S O four two minus यही होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
उन्नीस नंबर प्रश्न की बात करें तो आपसे पूछ रहा है कि एन ए प्लस आयन में संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एक। चलिए आगे बढ़ेंगे, बीस नंबर प्रश्न की बात करें तो आपसे पूछ रहा है कि निम्न में कौन हाइड्रोजन परमाणु के समस्थानिक हैं। आपको बतलाना है कि हाइड्रोजन परमाणु के समस्थानिक कौन है, तो प्रोटियम भी हाइड्रोजन परमाणु के समस्थानिक है, ड्यूटेरियम तो है ही, ट्राइट्रियम भी है, तो इसलिए इनमें से सभी all of this option D right answer होगा। इक्कीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्न में से जर्मेनियम क्या है। जर्मेनियम जो है उपधातु है, तो सी राइट आंसर याद रखना है कि जर्मेनियम उपधातु है। नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है एक मोल कितना के बराबर होता है। ही शानदार प्रश्न है, एक मोल जो होता है आपके छह दशमलव जीरो दो गुने दस के पावर तेईस के बराबर होता है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा छह दशमलव जीरो दो दो गुने दस के पावर तेईस। तेईस नंबर प्रश्न देखिए आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन पदार्थ की तीसरी अवस्था है, which of the following is the third state of substance. तो पदार्थ की आप पांच अवस्था नाइन्थ में पढ़े होंगे, पहला होता है ठोस, दूसरा होता है द्रव, तीसरा होता है गैस, चौथा होता है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, पांचवा होता है प्लाज्मा। तो राइट आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन सी गैस के साथ। चौबीस नंबर प्रश्न आपसे देखिए पूछा जा रहा है कि बर्फ का गलनांक होता है। बर्फ का गलनांक आप जानते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, दो सौ तिहत्तर केल्विन हम लगभग में मान लेते हैं, बट एग्जैक्ट मान देखा जाए तो बर्फ का गलनांक केल्विन में होगा दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच के समथिंग, तो लगभग में देखा जाए तो ऑप्शन सी राइट है दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः केल्विन। नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि पीतल मिश्रण है, पीतल किसका किसका मिश्रण है, तो पीतल जो है जिंक और कॉपर दोनों का मिश्रण होता है, तो इसीलिए राइट आंसर आपको कर देना है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों का। छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए आपसे पूछा जा रहा है फिर वही बात कि तीन सौ तिहत्तर केल्विन बराबर है, तो अभी हम लोग पढ़े थे जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर दो सौ तिहत्तर केल्विन, तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन बराबर कितना हो जाएगा सौ डिग्री सेल्सियस। इसका एग्जैक्ट मान आप निकालेंगे तो अंठानवे पॉइंट कुछ आएगा, बट उसे हम लगभग में सौ मान लेते हैं, सौ डिग्री सेल्सियस। सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिए आपसे पूछा गया है कि द्विपद नाम पद्धति में दूसरा नाम क्या होता है। पद नाम पद्धति में पहला नाम होता है जीन्स, दूसरा नाम होता है स्पीसीज, तो इसलिए राइट आंसर आपसे दूसरा नाम पूछा है तो स्पीसीज याद रखिएगा, बी सही आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि पौधों को कितने वर्गों में बांटा गया है, तो बिल्कुल आपके बुक से डायरेक्ट प्रश्न है, पौधे को जो है पांच ग्रुप में बांटा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तीस नंबर प्रश्न कर रहा है समुद्र में रहने वाले जीव हैं, तो ये सभी जीव जो आप ऑप्शन में देख रहे हैं सभी समुद्र में रहते हैं, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑल the above, उपयुक्त सभी, डी राइट आंसर होगा। इस नंबर प्रश्न आपसे फिर बायोलॉजी से पूछा गया कि पेशीय ऊतक कितने प्रकार के होते हैं, तो पेशीय ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, बिल्कुल सही टिक किया गया है, तो ए राइट आंसर होगा। इकतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि पादप कोशिका भित्ति किस चीज की बनी होती है, तो पादप कोशिका भित्ति बिल्कुल आसान प्रश्न है, आपके सेल्यूलोज की बनी होती है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा।
बत्तीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि रेखित पेशी कोशिका का अवयव कौन है? तो इसमें जितना ऑप्शन लिखा गया साइटोन, डेंड्राइट्स, एक्सोन, ये सभी रेखित पेशी कोशिका के अवयव हैं, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। तीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि लाल रक्त कण को क्या कहा जाता है? तो लाल रक्त कण को आरबीसी और इसके साथ साथ आपके एरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चौंतीस नंबर प्रश्न की बात करें तो आपसे पूछा गया है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस है, nitrogen gas is in atmosphere, तो नाइट्रोजन गैस वायुमंडल में अठहत्तर दशमलव जीरो नौ प्रतिशत पाया जाता है, तो वही राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अठहत्तर प्रतिशत। वहीं आपसे ऑक्सीजन पूछ रहे तो ऑक्सीजन पाया जाता है बीस दशमलव नौ पाँच अर्थात कि लगभग इक्कीस प्रतिशत। तीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक दोनों को मिलाकर क्या कहते हैं? तो कोशिका द्रव्य और केंद्रक दोनों को मिलाकर हम जीव द्रव्य के नाम से जानते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है प्रोटोजोआ से होने वाला सामान्य डिजीज क्या है? आपको बतलाना है कि प्रोटोजोआ से कौन रोग होता है, तो प्रोटोजोआ से मलेरिया होता है, ऑप्शन के अनुसार सी राइट आंसर हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है पौधों का सूक्ष्म पोषक तत्व है, तो पौधों का सूक्ष्म पोषक तत्व गंधक, कार्बन, मैग्नीज और भी काफी चीज होता है, तो इसलिए उपयुक्त सभी डी राइट आंसर करना है आपको। अड़तीस नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन एक कोशिकीय जीव है? तो बैक्टीरिया भी एक कोशिकीय है, पैरामीशियम भी एक कोशिकीय है, अमीबा भी एक कोशिकीय है, तो इसीलिए इनमें से सभी अर्थात कि डी ऑप्शन राइट होगा। नाइन नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्न में कौन समतापी प्राणी है? तो कबूतर, गौरैया, कौवा सभी समतापी प्राणी है, तो इसलिए डी राइट आंसर कर देना है इनमें से सभी। चालीस नंबर प्रश्न देखिए बिल्कुल शानदार है, कह रहा है निम्नलिखित में कौन आत्मघाती थैली कहलाता है? तो लाइसोसोम को हम कोशिका के आत्मघाती थैली अर्थात कि सुसाइड बैग्स कहते हैं, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लाइसोसोम। ये तो आपके लिए बड़ा ही उपयोगी क्लास था क्योंकि इसमें हम लोग previous year question paper की चर्चा की है। यदि आप चाहते हैं कि साइंस का एक और नया मॉडल पेपर हम लोग डिस्कस कर ले तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ ही साथ यदि आप इस वीडियो को लाइक करते हैं और अभी फ्रेंड के पास इसे शेयर करते हैं तो हम Class 9th के लगभग सभी विषय का मॉडल पेपर, क्योंकि एग्जाम में बिल्कुल समय कम है, तो उसके पहले आपके लिए ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी प्रश्न का दो दो मॉडल पेपर उपलब्ध कराने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना ही ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ही ज़्यादा हम आपके लिए क्लासेस लाने का प्रयास करेंगे। तो जैसा आपका कमेंट आएगा नेक्स्ट क्लास के साथ हम उसमें मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।